नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, अधिक मास चल रहा है। अधिक मास पूरे तीन वर्ष बाद आता है। अधिक मास के स्वामी भगवान श्री हरि विष्णु हैं, इसलिए इस माह की एकादशी का सर्वाधिक महत्व होता है। अधिक मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को पद्मिनी एकादशी, कमला एकादशी या पुरुषोत्तमी एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु का व्रत और पूजन करने से तीन साल की सभी एकादशियों के व्रत पूजन करने के बराबर पुण्य फल प्राप्त हो जाता है। यह दिन भगवान लक्ष्मी नारायण को समर्पित है। इस दिन भगवान विष्णु के साथ माँ लक्ष्मी का पूजन अवश्य करना चाहिए। ऐसा करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। दोस्तों, इस बार अधिक मास की एकादशी 29 जुलाई दिन शनिवार को है। इस दिन पूजन व्रत करने से भगवान लक्ष्मी नारायण के साथ ही बजरंगबली और शनिदेव का भी आशीर्वाद प्राप्त होगा। दोस्तों, यह एकादशी बहुत ही अद्भुत संयोगों में आ रही है। इन अद्भुत संयोगों में पूजन के साथ इस दिन आप लाल मिर्च से जुड़े कुछ खास उपाय जरूर करें। दोस्तों, लाल मिर्च के उपाय बहुत ही असरकारक होते हैं। आज हम आपको लाल मिर्च के जो उपाय बताने जा रहे हैं, अगर इन उपायों को आप अधिक मास की इस एकादशी पर कर लेते हैं तो आपके कार्यों में जितनी भी बाधाएं आ रही होंगी वह सब दूर हो जाएंगी। आपकी तरक्की के रास्ते खुल जाएंगे, हर क्षेत्र में सफलता मिलने लग जाएगी। साथ ही कितना भी बड़ा शत्रु है वह शांत हो जाएगा। शत्रु आपका बाल भी बांका नहीं कर पाएगा। जीवन में चली आ रही बड़ी से बड़ी परेशानी मिनटों में दूर हो जाएगी। आपका दुर्भाग्य सौभाग्य में बदलते देर नहीं लगेगी। बंद किस्मत के ताले भी खुल जाएंगे और किस्मत चमक जाएगी। कंगाल भी हो जाएंगे मालामाल। दोस्तों, हम सभी अपने खाने में लाल मिर्च का इस्तेमाल करते हैं, जो हमारे खाने का जायका बढ़ा देती है। लाल मिर्च सिर्फ रसोई घर में ही नहीं बल्कि जीवन में आने वाली समस्याओं से निजात पाने के लिए भी इस्तेमाल की जाती है। लाल मिर्च का इस्तेमाल करके हम लोग कई परेशानियों को दूर कर सकते हैं। लाल मिर्च का उपयोग करके कर्ज के तौर पर दिए गए पैसे वापस मिल जाते हैं। लाल मिर्च से किया गया टोटका शत्रुओं को परास्त करने के लिए भी कारगर साबित होता है। अगर खून पसीना एक कर देने के बाद भी आपको सफलता नहीं मिल रही है तो लाल मिर्च से किया गया उपाय बहुत ही लाभदायक सिद्ध होता है। तो आइए दोस्तों, जानते हैं लाल मिर्च के कौन से ऐसे उपाय हैं जिन्हें करने से जिंदगी में आ रही समस्याएं हमेशा के लिए दूर हो जाएंगी। दोस्तों, अगर आपके जीवन में लगातार समस्याएं बनी हुई हैं, समस्याएं खत्म होने का नाम नहीं ले रही या बाधाएं आ रही हैं, यानी कि आप कोई कार्य कर रहे हैं और कोई भी कार्य करते हैं वह पूरा नहीं हो पाता, कार्य में सफलता नहीं मिल रही, हर कार्य में असफलता मिलती है, बाधाएं आती हैं। कोई आप काम शुरू करते हैं और वह काम बीच में ही बंद हो जाता है, लगातार हानि हो रही है, मेहनत कर कर के आप थक चुके हैं। तो दोस्तों, आप इस उपाय को अवश्य करें। उपाय करने के लिए आप एक बर्तन में साफ पानी लें। पानी लेने के बाद अब आप 21 सूखी लाल मिर्च लें। जी हाँ दोस्तों, आपको ध्यान रखना है, आपको गिनकर 21 सूखी लाल मिर्च लेनी है। अब इन लाल मिर्चों को तोड़कर आप इनके बीज निकालकर एक बर्तन में रख लें और 21 लाल मिर्च में जितने भी बीज निकलें इन सभी बीजों को आप इस पानी में डाल दें। आपने जो बर्तन में पानी लिया है उस पानी में आपको यह लाल मिर्च के बीज डाल देने हैं। लाल मिर्च के बीज पानी में डालने के बाद आप इसे किसी चम्मच की सहायता से मिला दें और चम्मच पे जो बीज लग जाए उन्हें भी वापस पानी में डाल दें। और दोस्तों, जो बची हुई लाल मिर्च है, जो बीज हटाने के बाद जो लाल मिर्च बच गई है, इसे आप खाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। उपाय करने के लिए आपको सिर्फ लाल मिर्च के बीज चाहिए। अब यह बीज पानी में मिलाने के बाद इस पानी को आप अपने बिस्तर के सिरहाने ज़मीन पर रख दें। अगर आप खटिया पे या ऐसे बेड पर सोते हैं जहाँ नीचे रखने की जगह है, तो ठीक आपका जो तकिया रखा है आप उसके नीचे ज़मीन पर रख दें, नहीं तो आप अपने बेड के साइड में भी इसको रख सकते हैं। ध्यान रखें, इस बर्तन को ढके नहीं, आपको यह बर्तन खुला रखना है। इस जल के पात्र को आप अपने सिरहाने रखकर सो जाएं और फिर अगली सुबह जब उठें तो झाड़ू लगने से पहले इस जल के पात्र को अपने सिर पर 7 बार बारें, यानी कि 7 बार इसे अपने सिर पर चारों तरफ क्लॉकवाइज घुमाएं। जैसे घड़ी की सुइयां घूमती हैं, दाएं से बाएं, राइट से लेफ्ट की तरफ, ऐसे आपको इस जल के पात्र को अपने सिर पर से घुमाना है। आपको ध्यान रखना है कि आपको यह काम झाड़ू लगने से पहले यानी कि बासी घर में करना है। जल के पात्र को घुमाने के बाद अब आप ये जो जल है, ये जो पानी है, इसे अपने मेन गेट से बाहर फेंक दें। आप इसे सड़क पर या फिर घर के साइड में फेंक सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें जो आपके घर का मेन गेट है आपको उससे बाहर इस जल के पात्र को फेंकना है। अगर आप किसी बिल्डिंग में रह रहे हैं और बिल्डिंग में आप नहीं फेंक सकते तो बिल्डिंग से नीचे जाकर आप इसे किसी पेड़ पौधे के पास डाल सकते हैं, लेकिन यह आपको पानी अपने घर से बाहर डालना है। जो व्यक्ति यह उपाय कर रहे हैं उन्हें अपने हाथों से यह पानी डालना है।
जल के पात्र में अगर मिर्च के कुछ बीज चुपके रह जाएं तो उन्हें भी हाथों की सहायता या चम्मच वगैरह की सहायता से निकालकर आप घर से बाहर फेंक दें। दोस्तों, इस उपाय को करने से जीवन में जो परेशानियां चल रही होती हैं वह धीरे-धीरे दूर होने लगती हैं। किस्मत साथ देने लगती है। कार्यों में आ रही बाधाएं दूर होती हैं और बिगड़े कार्य भी बनने लगते हैं। कार्यों में सफलता मिलती है। सारे काम बनते चले जाते हैं। दोस्तों, इस उपाय को आपको लगातार 7 शनिवार तक करना है। आपको जल का पात्र शनिवार की रात को अपने सिरहाने रख के सोना है और रविवार को इसे घर से बाहर फेंकना है। दोस्तों, अगर आपका कोई शत्रु है, कोई है जो आपका बुरा चाहता है, कोई है जो आपके लिए अपने मन में बैर रखता है, आपको नुकसान पहुंचाता है, आपके कार्यों में बाधा डाल रहा है, जीवन में समस्याएं पैदा कर रहा है, तो शत्रु से छुटकारा पाने के लिए आप लाल मिर्च का यह उपाय अवश्य करें। इस उपाय को आप शनिवार या फिर मंगलवार के दिन भी कर सकते हैं। दोस्तों, इस उपाय को करते समय आपको सावधानी बरतनी है कि ना तो कोई आपको देखे और ना ही कोई आपको टोके, इसलिए यह उपाय आपको रात के समय करना है। उपाय करने के लिए आप 5 सूखी लाल मिर्च लें। अब इन लाल मिर्च को लेकर आप अपने घर के आगे एक गड्ढा खोदें। दोस्तों, अगर जैसे पक्की सड़क है, आप किसी बिल्डिंग में रह रहे हैं और जगह नहीं है, कहीं कच्ची मिट्टी नहीं है, तो आप अपने घर से बाहर किसी ऐसे स्थान, किसी मैदान पर जाएं जहां आप गड्ढा खोद सकें। आपको छोटा सा गड्ढा खोदना है जहां पर आप यह 5 लाल मिर्च दबा सकें। अब आप बजरंगबली, शनिदेव और काली माँ को प्रणाम करें और आपका जो भी दुश्मन है उसका नाम लेते हुए उससे मुक्ति दिलाने के बजरंगबली, शनिदेव और काली माँ से प्रार्थना करें। प्रार्थना करने के बाद आप यह लाल मिर्च अपने सिर पर 5 बार बारें, यानी कि 5 बार इन लाल मिर्च को अपने सिर पर क्लॉकवाइज घुमाएं। अब आप इन लाल मिर्च को गड्ढे में दबा दें और सीधे अपने घर आ जाएं, पीछे मुड़कर ना देखें। दोस्तों, ध्यान रखें, इस उपाय को करते समय ना तो कोई आपको टोके और आपको यह भी ध्यान रखना है कि यह लाल मिर्च साबुत होनी चाहिए, यानी कि 5 डंठल वाली आपको लाल मिर्च लेनी है। दोस्तों, यकीन मानिए, इस उपाय को करने से जो भी शत्रु होगा वह आपको कभी भी परेशान नहीं करेगा। आपका शत्रु आपसे हार मान लेगा और जीवन में कभी आपको नुकसान नहीं पहुंचाएगा। ध्यान रखें, एक शत्रु से छुटकारा पाने के लिए आपको यह उपाय एक बार करना है। अगर कोई और शत्रु है तो अगले शनिवार के दिन आप फिर से इस उपाय को उस शत्रु को शांत करने के लिए करें।
दोस्तों, आपको या आपके परिवार के किसी सदस्य को किसी की बुरी नज़र लग गई है, स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता, कुछ लोग बैर के चलते ऐसा कर देते हैं कि कार्यों में रुकावट आती है और जीवन में समस्याएं बनी रहती हैं, तो बुरी नज़र और रोक टोक को दूर करने के लिए आप 5 लाल मिर्च लें और पीड़ित व्यक्ति को लिटा लें। लिटाने के बाद उस पीड़ित व्यक्ति के ऊपर से इन लाल मिर्च को उल्टे क्रम में उतारें, यानी कि आपको एंटी क्लॉकवाइज बाएं से दाएं की तरफ यह लाल मिर्च उस पीड़ित व्यक्ति के ऊपर से उतारनी है। आपको पूरे शरीर पर से उतारनी है, इसलिए या तो आप खड़ा कर या फिर लिटा कर यह लाल मिर्च उतारें। लाल मिर्च उतारने के बाद इन्हें आप गैस जलाकर जलती हुई गैस पर रख दें। दोस्तों, अगर किसी की बुरी नज़र अगर रोक टोक लगी हुई है तो इन लाल मिर्च में से धुआं नहीं उठेगा, भस्म नहीं उठेगी। तो इससे आप समझ जाएंगे कि किसी की बुरी नज़र रोक टोक है या नहीं। और दोस्तों, अगर धुआं ना उठे, आपको पता चल जाए कि किसी की बुरी नज़र या रोक टोक लगी हुई है, तो आप Shaniwar से शुरू कर इस उपाय को लगातार 3 दिन या 7 दिन तक करें। आपको यह उपाय जब तक करना है जब तक मिर्च में से धुआं ना निकले। धुआं निकलने का मतलब है कि अब बुरी नज़र और रोक टोक हट गई है। ध्यान रखना है आपको यह उपाय Shaniwar को सूर्यास्त के समय जब दोनों वक्त मिल रहे होते हैं उस समय करना है। इन उपायों को महिलाएं पीरियड के दौरान भी कर सकती हैं। दोस्तों, लाल मिर्च के यह आसान से उपाय कर इनसे लाभ अवश्य ही प्राप्त करें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्ते
ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.